दोस्तों अक्सर हम लोग खाना खाने के बाद सौप खाते हैं यह मूं को रिफ्रेश करता है आयरुवेद के अनुसार सौप की तासिर ठंडी होती है इसलिए गर्वी में इसका इस्तेमाल बढ़ जाता है सौप में कई ऐसे पोसक तत्व होते हैं जो सेहतमंद रहने के लिए बहुत ज़रूरी है सौप में केलशियम, सोडियम, आयरन और पोटेशियम जैसे कई खनिस तत्व पाए जाते हैं इसकी सुगंद भी बहुत अच्छी होती है और ताजगी का एहसास कराती है इसके सेवन से यह शरीर के कई बीमारियों को कंट्रोल करता है चलिये में आपको बताता हूँ कि इसका सेवन कैसे करें सोप का पानी तयार करने के लिए पहले एक गिलास पानी लेकर उसमें दो चम्मस सोप डाल दें और उसे राद बर ऐसे ही रखा रहने दें फिर सुभा उठकर इस पान चेहरे में जुर्णियां आने से रोकता है चेहरे पे हमेशा चमक रहता है बढ़ते वजन से परिशान लोगों के लिए सोप का पाने बहुत मददकार साविद होता है यह अच्छा फैड वर्नर माना जाता है ब्लड प्रिशर को कंट्रोल करता है कब्ज बदहजमी जैसी प कैंसर से बचाता है शरीर की रोग प्रतिरोधक च्शमता को बढ़ाता है साथ जैयों के पानी मां एरन की मातरा भी भरपूर होती है जिसे रोज पीने से शरीर में हिमोगलोमिंग का लेवल बढ़ जाता है और शरीर में एनिमिया की कमी पूरी हो जाती है सूप के पानी में ऐसे एंटी ऑक्सिडेंट्स होते हैं जो शरीर को कैंसर जैसे गंभीर बिमारी से लड़ने की छम्दा देते हैं आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और अपने परिवारों और दोस्तों के साथ शेर जरूर करें और हमारी येटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें फिर से मिलूँगा एक नए अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार